जड़ी 2001-2011 तर्मदेयदारते सेंसस रिपोर्ट रिलीज किती गई है उस दे कई एम पहलू ने जड़ी चीज खास देखन मिली है उए है कि मुल्क च सिख जड़े 1.9 फीसदी 2001 सन और 2011 च कटके 1.7 फीसदी रह गयने ओवरॉल मुल्क बेच हिंदू पॉपलेशन क्रीब 80 फीसदी है मुसलमान पॉपलेशन क्रीब 14 फीसदी है अते क्रिश्चिन अबादी टाई फीसदी क्रीब पंजाब च सिख 2001 च क्रीब 60 फीसदी सन और 2011 चो कटके 1.8 फीसदी तों भी कट रह गयने इना दे मकाबले हिंदू पॉपलेशन सड़े 70 फीसदी तों वद के सड़े 78 फीसदी हो गयी है चंदिगट च पिछले 10 सालां च सिखांदी पॉपलेशन 16 फीसदी तों कटके 13 फीसदी रह गयी है वैसे ता रोजमरा जिंदगी देवेचे हिंदू अटे सिख पाई चाहरेचे और बाकी सारेयां देवेचे पिजाब देज़े लोग की रहीं देया उनना दे रैंड सेंड च कोई बहुता खास फर्क नहीं है इस विदाच रादे दो मुख कारण जाब देने एक बहुत सारे पिंडान दे लोग खास करके सिख बारले मुलकांच प्लाइन कर रहे ने पिछले दसन सालांच ही लखान लोग सियासी कारणा करके जां आर्थिक कारणा करके कनूनी अते गैर कनूनी टांगनाल बारले मुलकांच गए होएने या जारेने दूसरा बहुत सारे गैर सिक लोग यूपी बिहार वरगे राजनतों चंदिगड अते पंजाब च सेटल हो रेने पिछे जै अकाल तक दे जतेदार ने पंजाब च सिखां दी काटरे अबादी नो ठल पॉन वास्ते एक सफारिश कीती सी कि हर सिख नो चार-चार बच्चे पैदा करने चाहिए देने मेरा ख्याल है कि होर बच्चे पैदा करन दी विजाए जड़ी चीज दी वाकेई लोड है ओ एए है कि पंजाब च सई हलात पैदा कीते जान इना बेटर हलात करके लोग पंजाब चढ़के बारले मुलकां च ना जान ऐह होजे हलात थे पैदा करने चाहिए चंदीगड ची गैर सिख पॉपलेशन दे वदंदा मुख कारण एविए कि पंजाब दियां सारियां स्यासी पार्टियां ने इस शैर होते चंदीगड होते अपना क्लेम छड़ देता है पंजाब सरकार पिछले डेड़ दोस सालां चो इते नेड़े लगदे जड़े शैर या मुलां पूर जीरख पूर खरड उननों इंप्रूव करन पे या उननों वसान पे ज़ादा जोर दे लिया